और अब बात करते हैं पेरिस ओलंपिक की। पेरिस ओलंपिक का पांचवा दिन भारत के लिए ठीक ठीक रहा है। आर्चरी में दीपिका कुमारी इंडिविजुअल राउंड ऑफ 16 में पहुंच गई हैं। दीपिका ने राउंड ऑफ 32 में डच तीरंदाज क्विंटी रोफेन को 6-2 से मात दी है। दीपिका के अलावा बॉक्सिंग में लवलीना बोरगोहेन ने क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है। लवलीना के सामने नॉर्वे की बॉक्सर सनीवा थी। लवलीना ने आ, आ, सनीवा थी और लवलीना ने पहला राउंड अपना 5-0 से जीता है। आर्चरी और बॉक्सिंग के बाद टेबल टेनिस की हम बात करें तो महिला टेबल टेनिस प्लेयर श्रीजा अकुला ने भी जीत दर्ज कर ली है और ऐतिहासिक जीत दर्ज करते हुए प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई हैं। भारत की बैडमिंटन खिलाड़ी lakshya sen ने भी आज कमाल किया है। World नंबर थ्री क्रिस्टी को 21-18 और 21-12 के अंतर से हराकर प्री क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है। और अब बात शूटिंग की करेंगे। 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन इवेंट में भारत के स्वप्निल कुसाले ने फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। स्वप्निल ने 590 के स्कोर के साथ सातवें नंबर पर रहते हुए फाइनल में अपनी जगह पक्की की है। स्वप्निल के फाइनल में पहुंचने से अब भारत की गोल्ड की आस बढ़ गई है। वहीं pv सिंधु ने पेरिस ओलंपिक में बैडमिंटन महिला सिंगल्स के प्री क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है। भारतीय दिग्गज का मुकाबला एस्टोनिया की क्रिस्टिन कूबा के साथ हुआ। पहले मैच में pv सिंधु ने मालदीव की फतीमत नब्बाह अब्दुल रजाक को एक तरफा मुकाबले में हराया था, जबकि दूसरे मुकाबले में कूबा को हराया। सिंधु ने 21-5 और 21-10 के सेट से मैच अपने नाम कर एक तरफा जीत दर्ज की है। रोइंग की बात करें तो रोइंग में भारत के बलराज पंवार अपने इवेंट में पुरुष एकल स्कल सेमीफाइनल सीडी रेस में छठे और आखिरी स्थान पर रहे। भारतीय रोवर ने सात मिनट चार सेकेंड आ, आ, में फिनिश लाइन अपनी पार की, जो पेरिस 2024 में उनका सर्वश्रेष्ठ समय था। पवार अब फाइनल में आ, डी में प्रतिस्पर्धा करेंगे, जहां वो 19 से 24 स्थान के लिए रेस में शामिल होंगे। तो चलिए पेरिस ओलंपिक में अब कल के शेड्यूल को भी देख लेते हैं, कल क्या कुछ होने वाला है। तो गोल्फ के राउंड में एक में गगनजीत भुल्लर अपनी चुनौती पेश करेंगे। ये इवेंट दोपहर साढ़े बारह बजे होगा। मेंस 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन में भारत के स्वप्निल कुशाले फाइनल खेलने के लिए उतरेंगे और मेडल की उम्मीदें इनसे बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं। स्वप्निल कुशाले से गोल्ड मेडल की उम्मीद है। यह इवेंट दोपहर को एक बजे होगा, जबकि न्यूजीलैंड पर जीत, अर्जेंटीना से ड्रॉ और आयरलैंड को हराने के बाद भारतीय मेंस हॉकी टीम आज बेल्जियम से टक्कर लेगी। ये मैच दोपहर डेढ़ बजे होगा। तीरंदाजी में प्रवीण जाधव एलिमिनेशन राउंड में होंगे। दोपहर दो बजकर इकतीस मिनट पर प्रवीण का ये जो मैच है वो शुरू होगा और दोपहर को ढाई बजे महिला बॉक्सर निकहत जरीन पर नजरें होंगी। पेरिस ओलंपिक में महिलाओं की 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन में सिफत कौर सामरा अपनी दावेदारी पेश करेंगी। मेंस सेलिंग में दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर वी सरवनन की रेस होगी।